एलो फ्रिंट्स तू कैसे है आप लोग आपका स्वागती मेरी इस चैनल फिल्मी सेंट्रल में फ्रिंट्स इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया की पॉपिलर वोर्ड फेमस सैंड अनिमेशन आर्टिस्ट और स्टोरी टेलर नितिश भार्ती के लाइश्टाल और बायग्राफिक के बारे में तो फ्रिंट्स इस वीडियो को पूरा देखिए नितिश भार्ती का जन्म जनवरी 31st 1990 में मुंबई महारास्टरा इंडिया में हुआ था अभी 2022 में इनकी एज है 31 years इनकी नैशनलिटी है इंडियन इनका प्रोफेशन है सैंड अनिमेशन आर्टिस्ट और स्टोरी टेलर इनका होम टाउन है मुंबई महारास्टरा इंडिया इनका निकनेम है नितिश इनका प्रोफेशन है इनका रिलीजन है हिंदुईजम इनका करेंट रेसिडेंस है मुंबई महारास्टरा इंडिया इयर्स एक्टिव 2011 प्रेजेंट एथनिसिटी ब्राउन नितिश भार्ती फैमिली डीटेल्स नितिश भार्ती की मा का नाम है भार्ती नितिश भार्ती मैरिटल स्टेटस अनमेरिट गल्फरेंड नेम नॉट नोन नितिश भार्ती फिजिकल स्टेडिस्टिक्स नितिश भार्ती की एस्टिमेटेड है फाइट एट इन्चस और इनका वेट है अप्रोक्स 70 केजी इनका आई कलर है black और इनका हैर कलर भी है black इनका body type है average और इनका shoe size है approach 9 to 10 US नितिश भर्ती, estimated net worth as of 2022 is 100 K US dollars, approach source, sand animation artist and storyteller नितिश भर्ती, hobbies are travelling, sand animation art, storytelling and performing on the shows, reading stories नितिश भर्ती, Asia's Got Talent के popular contestant है और इनोंने India's Got Talent season 4 में भी participate किया था और वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा popular हुए थे और अभी 2022 में इनोंने India's Got Talent season 9 में participate किया है और वहाँ पर इनको, इनके audition round में golden buzzer मिला है शिलपशेटी से नितिश भर्ती ने इनडिया एडल के रामा एंड स्पेशल एपिसोड में perform किया था और वहाँ पर अपना भेतरिन टैलेंट दिकाया था और जर्ज नहाका कर ने नितिश भर्ती की जमकर तारिफ भी की थी तो फ्रिंट्स यह था नितिश भर्ती का लाइफ स्टाल और बायगरफी तो फ्रिंट्स आपको कैसा लग है नितिश भर्ती का इंडेस गौट टैलेंट सीजन नाइन का audition round हमें कमेर करके जरू बताना अगर वीडियो को पसंद देते हैं स्टीडियो को लाग कर सेर जरू की जो और बेसे पॉपिलर सेलिब्रिटिस के लाइफ स्टाल और बायगरफी के बार में जाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब की जो और साथ ही साथ बेल लेकों को भी प्रेस कर दीजिए